मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Vaibhava1। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद। नमस्कार, मैं हूं vaibhava nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Vaibhava1। दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं 23 मई के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2076 मास चल रहा है ज्येष्ठ का, तिथि कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि है, शनिवार का दिन है, नक्षत्र है श्रवण, योग है ब्रह्मा और करण है वाणिज्य। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए आज कार्यक्षेत्र में कुछ कठिनाइयों का सामना आपको करना पड़ सकता है, कुछ रुपए पैसे का नुकसान भी हो सकता है और कुछ ऐसी भी स्थिति दिखती है कि आप किसी व्यक्ति पर विश्वास करें, किसी को कोई बड़ी जिम्मेदारी दें, वो जिम्मेदारी पूरी ना करे या आपको कोई धोखा दे दे, आपके साथ कुछ चीटिंग हो जाए, ऐसे योग बनते हैं। तो इन सारी चीज़ों को लेकर के थोड़ा आज आपको अलर्ट रहना चाहिए, सचेत रहना चाहिए। ओम माइने नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और क्रोध करने से आप बचें। वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए आज परिवार में कुछ तनाव की स्थिति दिखाई देती है। आपको प्रयास ये करना चाहिए कि आपके प्रयासों से, आपके माध्यम से, आपके इंटरफेरेंस से, हस्तक्षेप से परिवार का विवाद, तनाव जो है वो शांत हो। सब लोग मिलजुल करके रहें, सबको साथ मिला करके लेकर के चलने का प्रयास करना चाहिए। आज अपने खान पान पर आपको ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। ओम भक्ति प्रियाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और किसी की निंदा करने से आप बचें। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए आज अपना सारा काम, अपनी दिनचर्या को आप जितना ऑर्गेनाइज रखेंगे, रूटीन वे में रखेंगे, उतना आपके लिए अच्छा होगा। काम करने में आपके लिए आसानी होगी। श्री काल भैरवाष्टकम का पाठ करें। मांसाहार का सेवन और प्रयोग करने से आपको बचना चाहिए। कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए खर्चों पर कंट्रोल रखना चाहिए, वरना आपको आने वाले समय में गंभीर आर्थिक समस्या का सामना करना पड़ सकता है। तो अपनी जो खर्च करने की प्रवृत्ति है उस पर थोड़ा सा आप लगाम लगाइए। देवी कवच का पाठ करें और काले रंग के वस्त्रों के प्रयोग से आप बचें। सिंह राशि। सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए कोई लॉन्ग टर्म बड़े प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट करने की आप प्लानिंग कर सकते हैं। उसको लेकर के कुछ दो चार बड़ी मीटिंग्स भी हो सकती हैं। तो इन सारी चीज़ों को जब आप कर रहे हो तो आपको ध्यान ये रखना चाहिए कि जहां कहीं भी आप पैसा लगाने जा रहे हैं, वास्तविक रूप से उसमें कितना अच्छा आपको रिटर्न मिलने वाला, क्योंकि हो सकता है कई बार ऐसा होता है कि आपको आंकड़े जो हैं कागज़ पर गलत दिखाए जाते हैं, समझाए जाते हैं, जितना लाभ आपको बताया जा रहा है शायद उतना नहीं होता। तो अच्छे से ठोक बजा करके जानकारी कर लीजिए। गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ करके घर से निकलिए तो आपको सफलता मिलेगी। अपने आत्मविश्वास में कमी मत होने दीजिए। कन्या राशि। कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए अपने अंदर की जो धैर्य की कमी है उसको आपको दूर करने की आवश्यकता है। बहुत ही शांत चित्त होकर के आप कोई काम करें। दशरथ कृत शनि स्त्रोत का पाठ करेंगे तो आपको सफलता जल्दी मिलेगी। किसी की निंदा करने से आपको बचना चाहिए। तुला राशि। तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आपको अपने अव्यवस्थित काम को, अपने बिखरे हुए काम को संगठित करने की आवश्यकता है। कोई व्यक्ति आपके पास मदद मांगने के लिए आ सकता है, आपको यथा सामर्थ्य उनकी सहायता अवश्य करनी चाहिए। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए गणेश मंत्र का जाप आपके लिए कल्याणकारी होगा। ओम गंगणपतये नमः मंत्र का 108 बार जाप जरूर करें। किसी भी तरीके के वाद विवाद में आप न पड़ें। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए आज तनाव की स्थिति अचानक आपके सामने आ सकती है। आपका बनता हुआ काम रुक सकता है, तो ऐसे में आपको बहुत परेशान नहीं होना है, विचलित नहीं होना है, बहुत शांतचित्त होकर के, एकाग्रचित्त होकर के अपने काम में लगिए, आपको सफलता अवश्य मिलेगी। चंडी कवच का पाठ करें और भाई बंधु के साथ वाद विवाद बिल्कुल भी न करें। धनुराशि। धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए आज कोई जॉब की बहुत अच्छी ऑफर आपको मिल सकती है। ये जो काम का ऑफर आपको दिया जा रहा है, नौकरी का प्रस्ताव दिया जा रहा है, ये आपके लिए आने वाले समय के लिए लॉन्ग टर्म बहुत अच्छा फायदा लेकर के आ रहा है। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए भगवान श्री कृष्ण की पूजा आराधना करना आपके लिए कल्याणकारी होगा। तो राधा कृष्ण को एक गुलाब का हार समर्पित करके अगर आप पूजा करते हैं तो आपके लिए कल्याणकारी रहने वाला है। वाहन का प्रयोग बहुत तेज गति में आपको नहीं करना चाहिए। मकर राशि। मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आत्मसंयम बना करके रखें, वरना बनता हुआ काम बिगड़ सकता है। अपने मन को आज कंट्रोल में रखना चाहिए, नियंत्रित रखें, क्योंकि ऐसी परिस्थिति बन रही है जहां आज आपको बहुत गुस्सा आ सकता है। श्री गोपाल सहस्त्रनाम स्तोत्रम का पाठ करें और बड़े बुजुर्गों का दिल, उनकी भावनाओं को ठेस ना पहुंचाएं। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आपको अपने कार्यक्षेत्र में अपने कुछ अनुभवी लोगों से, अपने सीनियर से कुछ सीखने का अवसर मिलेगा। तो किसी भी व्यक्ति का एटीट्यूड हमेशा अपने ज्ञान को बढ़ाते रहने का, सीखते रहने का होना चाहिए। सीखिए, आपको उसका फायदा जरूर मिलेगा भविष्य में। राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करेंगे तो आज का दिन आपके लिए शुभ होगा। वाणी पर नियंत्रण आपको किसी भी स्थिति में नहीं खोना चाहिए। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए कोई नया कार्य आरंभ करने के लिए आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा हो सकता है। आपको कोई एक नया पार्टनर मिल सकता है, उसके साथ आप अपना टर्म कंडीशन सेट करके, अपना नियम और शर्तें तय करके, एग्रीमेंट करके काम को आगे बढ़ा सकते हैं। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए दुर्गा चालीसा का पाठ करिए और कार्य क्षेत्र में या अपने परिवार में किसी भी तरीके के पार्टनर से, चाहे वो बिजनेस पार्टनर हो या लाइफ पार्टनर हो, किसी भी तरीके का वाद विवाद आपको नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, ये तो बात रही आज के बारह राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय की। आज के महा उपाय में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि अगर जीवन में कोई बहुत गंभीर समस्या आ गई हो, बहुत ज़्यादा आपके काम में, आपके जीवन में प्रॉब्लम रहती हो, समस्या से आप घिरे हुए हो, तो आपको क्या उपाय करना चाहिए जिससे आप तुरंत ही उस समस्या से मुक्ति पा सकें। और ये उपाय लाइफ की किसी भी समस्या के लिए, यानी लाइफ की किसी भी प्रॉब्लम के लिए उतना ही लाभकारी है जितना ये आपकी आर्थिक समस्या के लिए होगा, आपके परिवार के झगड़े के लिए होगा, आपके हस्बैंड वाइफ रिलेशन के लिए होगा। यानी ये उपाय, ये जो उपाय मैं आज आपको बताने जा रहा हूं, जीवन की किसी भी समस्या पर ये उतने ही प्रभावशाली होते हैं, तो इनको आपको जरूर करना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को किसी भी तरीके की तकलीफ है, चाहे वो पारिवारिक समस्या हो, कर्ज की स्थिति हो, काम धंधा ना चल रहा हो, हस्बैंड वाइफ का झगड़ा हो, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड का कुछ तनाव आ गया हो, नौकरी ना मिल पा रही हो, तो जो उपाय बताता हूं इनको करिए। करना यह है कि सोमवार के दिन नहा धो करके सुबह बिल्वपत्र, जल और दूध ले लीजिए। थोड़ा सा साफ जल ले लीजिए एक लोटे में, एक पात्र में किसी में कच्चा दूध ले लीजिए और कुछ बेलपत्र ले लीजिए। घर के आसपास जो भी शिवलिंग हो आप वहां चले जाइए। शिवलिंग पर दूध चढ़ाने के बाद उनको आप शुद्धोदक स्नान कराइए। सबसे पहले दूध चढ़ाइए, फिर जल से आप स्नान कराइए और शिवलिंग पर आप बिल्वपत्र रख दीजिए। बिल्वपत्र रखने के लिए त्रिदलम त्रिगुणाकारम त्रिनेत्रम च त्रियायुधम त्रिजन्म पाप संहारम एक बिल्वम शिवार्पणम, इस मंत्र का जाप आपको करते हुए कम से कम तीन दल वाला एक बेलपत्र आपको जरूर रखना चाहिए। इसके बाद पांच बत्तियों वाला दीपक जला करके भगवान शिव का यानी शिवलिंग का आप आरती कर लें। जो कुछ भी मंत्र मालूम है, कुछ नहीं मालूम है तो आप आरती दिखाते समय अपनी जो भी कामना है कि हे भगवान मेरा नौकरी में दिक्कत आ रही है, या हे भगवान मेरा झगड़ा हो गया मेरे पति से, उसको ठीक कर दीजिए। किसी भी तरीके की समस्या है, जरूरी नहीं है कि आप मंत्र बोलें। मंत्र बोलते हैं हम लोग, वो संस्कृत में हमारे भाव होते हैं कि आपकी कृपा हमको मिले। अगर आपको कोई मंत्र, कोई क्रिया नहीं मालूम, आप सिर्फ इतना बोल दीजिए कि मेरे जीवन में समस्या है, इसको जल्दी से ठीक करिए, मेरी नौकरी में बाधा आ रही है, पति पत्नी में झगड़ा हो गया, उसको जल्दी ठीक करिए। आपकी जो भी भावना है वो भगवान के सामने आपको बोल देना चाहिए। ये करने के बाद वहां बैठ करके कम से कम 108 बार ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप कर लें, महामृत्युंजय मंत्र का जाप कर लें। और अगर आपके गुरु ने कोई आपको गुरु मंत्र दे रखा है, जो गुरु से लोग लेते हैं, गुरु दीक्षा जब लेते हैं, तो अगर आपके गुरु कोई हैं, आपने आपके गुरु ने आपको कोई गुरु मंत्र दे रखा है, तो इस गुरु मंत्र का भी आपको वहां बैठ करके साथ में जाप कर लेना चाहिए। जब पूजा जब ये आप पूरी कर लेते हैं, जप के साथ महादेव शिव की ये पूजा, तो आपके काम में या आपकी मनोकामना में जो भी विघ्न है, बाधा है, जो अड़चन है, वो महादेव की कृपा से जरूर दूर होती है। और प्रयास करना चाहिए कि ये उपाय सोमवार के सोमवार आप लगातार करते रहें, पूरे हफ्ते करने की जरूरत नहीं है। सोमवार के सोमवार इस उपाय को करेंगे तो आपको बहुत अच्छा इसका फायदा मिलेगा। दूसरा क्या है कि अगर गंभीर आर्थिक समस्या है, रुपए पैसे से जुड़ा हुआ कोई मामला है, तो मंगलवार को आपको करना चाहिए।
मंगलवार को दो मिनट का ये उपाय बताता हूं, उसको ध्यान से सुन लीजिए। गन्ने का रस लेकर के, अगर आपको ताज़ा गन्ने का रस मिल जाता है तो बहुत अच्छा है, गन्ने का रस नहीं मिलता है तो रात में, सोमवार की रात में साफ पानी में थोड़ा सा गुड़ भिगो दीजिए और नेक्स्ट डे उसको अच्छे से मसल लीजिए और उस पानी को छान लीजिए, क्योंकि गुड़ में कई बार कचड़ा होता है, गंदगी होती है। तो जब आप देवता को चढ़ा रहे हैं तो गंदगी के साथ, कचड़े के साथ ना चढ़ाएं, उनको छान लीजिए छन्नी से और उस जल को जो है गन्ने के रस को या गुड़ के पानी को, गुड़ के जल को भगवान शिव के ऊपर आप अगर चढ़ाते हैं और उन जब चढ़ाते रहें तो आप अपने कर्ज मुक्ति की या आर्थिक समस्या जो भी है उससे मुक्ति की आप कामना और प्रार्थना कर दें तो आपको बहुत अच्छा फायदा मिलता है। अगर कोई रोग व्याधि है, कोई गंभीर रोग की समस्या है, तो जो अब मैं तीसरा उपाय आपको बताने जा रहा हूं वो करना चाहिए। रोग की स्थिति में आपको करना यह है कि आपको कुशा का जल, कुशा एक प्रकार की घास है, उसके दो प्रकार से प्रयोग किए जाते हैं। कुशा की घास का दो प्रयोग यह है कि एक तो आप कुशा की घास ज़्यादा मात्रा में ले आएँ, जिसकी चटाई वगैरह बनती है, चटाई पूजा में इस्तेमाल होती है, जो ग्रीन ग्रीन घास होती है वो कुशा की ही चटाई होती है। तो उस चटाई को ले आइए और एक बाल्टी पानी में उसके धागे खोल करके सिर्फ जो घास है उसको पानी में भिगो दीजिए और नेक्स्ट डे उसको निकाल के जैसे कपड़ा निचोड़ते हैं उस घास को निचोड़ दीजिए, वो जल पूरा कुशा का जल हो गया और उस जल से भगवान शिव का अभिषेक किया जाए। अभिषेक यानी उनके ऊपर वो जल आपको चढ़ाना है, वो आप कर सकते हैं। दूसरा कुशा का प्रयोग यह है कि अगर कुशा आपके पास कम है, कुशा की पवित्री वगैरह भी हम लोग पूजा पाठ में पहनते हैं, हम लोगों ने दिखाया भी था अपने रुद्राभिषेक में कि इसे कुशा बोलते हैं, ये कुशा की पवित्री है। आज हम लोग ये सोना वगैरह पहनते हैं, पहले पुराने समय में ऋषि मुनियों के पास तो ऐसा कुछ होता नहीं था, वो तो सब कुछ छोड़ छाड़ करके संन्यास लेकर के ऋषि मुनि बनते थे। तो ऐसी स्थिति में जो कुशा की घास होती है उसकी जो पवित्री बनाई जाती है वो सोने के समान शुद्ध मानी जाती है। तो कुशा की पवित्री पहन करके जब कोई यज्ञ अनुष्ठान ऋषि मुनि करते थे या आज भी हम लोग करते हैं तो सोने के समान वो शुद्ध माना जाता है, आप शुद्ध माने जाते हैं। सोने को हमारे हिंदू धर्म में ये माना गया कि अगर आपने शरीर पर धारण किया है तो आप पूरी तरीके से शुद्ध हैं। तो ऋषि मुनि का सोना होता है, अगर पवित्री पहन लेते हैं तो वो हर प्रकार से शुद्ध हो जाते हैं, तब आप यज्ञ करने के अधिकारी हो जाते हैं तो शुद्धता के साथ। तो उस कुशा के कुशा घास को लोटे में या बाल्टी में जल में डाल दीजिए, वो अपने आप वो कुशा का जल हो गया। उस जल से जो है आप भगवान शिव का अभिषेक करिए। अगर स्वास्थ्य संबंधी समस्या है तो बुधवार के दिन आपको वो जल जो है भगवान शिव के ऊपर चढ़ाना चाहिए। उस जल को चढ़ा करके पूजा वाला नारियल जो है वो आपको वहाँ पर भगवान शिव के पास समर्पित करना चाहिए। अगर नारियल मिल जाता है तो बहुत अच्छा है, नहीं उपलब्ध होता तो कोई बात नहीं, लेकिन कुशा के जल से बुधवार के दिन स्वास्थ्य लाभ की कामना और प्रार्थना से भगवान शिव का अभिषेक यानी उनके ऊपर जल अर्पण जरूर करना चाहिए। और जब आप स्वास्थ्य लाभ की कामना के लिए किसी के लिए भी कर रहे हो, जैसे कोई बालक है जो अपने माता पिता के लिए कह रहा है, तो वो जब जल चढ़ाए तो प्रार्थना करे कि हे भगवान, हे महादेव, मेरे पिताजी को कष्ट आ गया है, उनको कुछ हार्ट की समस्या आ गई है, उनको आप जल्दी से स्वस्थ करिए, इसी प्रार्थना से मैं आपके पास आया हूँ, ये बोलते हुए आप जल चढ़ाएं। साथ ही साथ मृत्युंजय महादेव त्राहिमाम शरणागतम जन्म मृत्यु जरा व्याधि पीड़ितम कर्म बंधने ही, इस मंत्र का उच्चारण करते हुए भी आप जो है अपनी कामना के लिए, अपने परिवार के लोगों के स्वास्थ्य लाभ के लिए, उनके अच्छे स्वास्थ्य की कामना के साथ भगवान शिव पर आप शिवलिंग पर ये जल समर्पित कर सकते हैं और इसका लाभ ले सकते हैं। तो आपको महादेव की साधना के तीन अलग मैंने दिन बताए, तीन अलग अलग प्रयोग बताए। किसी भी पहला वाला जो प्रयोग है वो लाइफ की किसी भी प्रॉब्लम के लिए हो सकता है। दूसरा वाला जो प्रयोग है वो गन्ने के रस का प्रयोग है, वो आर्थिक समस्याओं में बहुत ज़्यादा काम करता है। ऐसे तो भगवान की कोई भी पूजा आपकी किसी भी कामना को पूरा करती है, लेकिन जो दूसरा प्रयोग है वो आर्थिक मामलों में ज़्यादा काम करता है। और कुशा के जल का प्रयोग जो है वो स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं में बहुत अच्छा काम करता है। तो आशा करता हूं कि आप इन तीनों उपायों का अपनी ज़रूरत के हिसाब से लाभ अवश्य लेंगे। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि ये छोटे-छोटे उपाय और टोटके जो आपको मेरे YouTube channel पर प्राप्त होते हैं ये निश्चित ही आपको पसंद आते होंगे। आपसे आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर किया करें, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल Vaibhava1। नमस्कार। मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Vaibhava1। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद।
मित्रों, यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूँ, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।